विगत दो सालों से अपने पुनर्वसन की रा देख रहे बिना संगम रहने वाले बारा सो पडिवार की महिलाओ का रोश ग्राम पंचाथ प्रशासन पर उमर पड़ा जया ये वाकिया बुधवार की दोपर बिना संगम ग्राम पंचाथ में हुआ गाओं की अधिकांश महिला घर से निकल कर ग्राम पंचाथ पहुची गाओं में अनावशक किये जा रहे है विकास कारिय रोक कर बार्ड पीडित और कोईला खदान की दंगाईयों से बेकर हुए लोगों की मदद के लिए खर्च करने की मांग करने लगे बीना संगम गाओं के लोगों की जमीन कोईला खदान ने अधिकरहन कर ली है साथी साथ वहाँ उन्हां का अधिकरहन कर वहाँ उपन कास्ट खाधन भी शुरू कर दी बीना संगम की लोगों के पुनरवसन के लिए महाजैनको ने 122 करोड और वैकुली प्रशासन ने 85 खरी मन्जूर किये हैं लेकिन अभी तक दोनों कमपनियों ने जिलादिकारी कार्याले में पैसे जमा नहीं करवाए गाउं के पुनरवसन के लिए 120 से कड़ जगे प्रस्तावित की गई हैं लेकिन दोनों कमपनियों ने पैसे जमा नहीं किये इसलिए पुनरवसन के लिए जमीन के खरीदारी रुकी पड़ी है P.W.D. विभाग की दो साल से गाउं वासियों के घर और जगह का मुल्यांकन भी हो रहा है COVID-19 को नाकपुर जिले में आए सिर्फ 9 महें हुए हैं लेकिन पिछले दो सालों से पैसा जमा करवाने में वेकोली और महाजैन को तथा P.W.D. विभाग मुल्यांकन में इतना लेट लतिफी क्यूं बरत रही है इस बात को लेकर गाउं वासी क्रोधित है अगर जल से जल प्रशासन ने गाउं के पुनर्वसन की प्रक्रिया पूरी नहीं की तो पीडित लोग पुरे परिवार के साथ जल ही रास्ते पर अंशन की तयारी में दिखाई देंगे इनबी सेन के लिए बीना संगम से अरून महाजन की रिपोर्ट